यहांदि के आज सावल पोर्ड चुनावी रैली जार्खंड में एक पश्चिम मंगाल में तीन जनसभा को करेंगे संबोध है अमिश्रा का आज यूपी और विहार दौरा है यूपी के प्रयाग राज और जौनकूर में रैली शांग 4 बजे बिहार के बेटिया में करेंगे प्रचार जेपी नड़ा आज हरियाना दौरे पर हूंगे कैथर में करेंगे चुनावी सभा करनाल में पाथी कारे करताओं के साथ मेटे राहुल गांधी और अखलेश च्यादो आज यूपी में भरेंगे दम प्रयाग राज में दो साजा रैली में भरेंगे हुंका सियम योगी का आज धुआधार प्रचार यूपी की छे सीटो पर पार्टी प्रत्याश्चियों के लिए वोट की अफील करेंगे पियम मोदी का कॉंग्रेस और आप पर हमला बोले इंडी गट बंधन के सभी नेता है भरष्ट अचारी पियम मोदी के बयान पर सांसर संजर सिंग का पलटवार बोले वीजपी जब भरष्ट अचार पर बोलती है तो ऐसा लगता है जिससे डाकू गबर सिंग अहिंसा पर बोल रहा दिल्ली में राहूल गांधी बोले मैं इस बार आम आद्मी पार्टी के प्रत्याश्ची को वोट दूँगा अर्विन के जवाल कॉंग्रेस के प्रत्याश्ची के लिए वोट डालेंगे राहूल गांधी का प्येम मोधी पर बार बोले नरिंद्र मोधी ने 22 से 25 लोगों के लिए काम किया छोटे वैपारियों का एक रुपए भी माफ नहीं किया फिर एक बार राहूल गांधी ने प्येम मोधी को डिबेट के लिए चुनौती दी कहा मैं तयार हूँ नरिंद्र मोधी से डिबेट करने के लिए सोनी पत में प्येम मोधी ने कॉंग्रेस पर हमला किया कहा वोट जिहाद की बात करता है इंडी गट बंधन अमबाला में प्येम मोधी का बड़ा दावा बोले चार चर्णों में इंडी गट बंधन चारों खाने चित हो गया अमेठी में अमिश शाह ने किया रोड शो इस्मृती रानी के समर्थन में वोट की अपील की अमेठी में समाजबादी पाठी के विधायक अभे सिंग और आकेश प्रताप सिंग से मिले अमिश शाह इस्मृती रानी भी मौजूद रहे हाई प्रोफाइल सेट अमेठी के लिए प्रियंका गांधी ने रोड शो किया कॉंग्रिस प्रत्याश्वी के इल्श शर्मा के लिए वोट की अपील की कॉंग्रिस नेता दिपक संग ने बुक्किया सुनती रानी का ट्रेंड का टिकर कहा जनता मेठी से करेगी विदाई प्रियंका गांधी का राय बरेली का दौरा मंसा देवी मंदिर में पूजा अर्चुनाकी के रुद्वारे में मत्था भी तेका यूपी के सीएम योगी का बड़ा बयान कहा च्छे महिने में प्योके होगा भारत का हिस्सा तीसरी बार प्रधान मंत्री बनने जा रहे हैं मोडी जी असम के सीम हिमन्ता विस्वा सर्मा बोले कश्मीर का एक हिस्सा पाकिस्तान में है 400 सीट दीजे हम कश्मीर का वो हिस्सा लेंगे चुनावी सभा में सीम हिमन्ता विस्वा सर्मा बोले राहू को पाकिस्तान का बनना चाहिए प्रधान मंत्री कॉंग्रेस नेता दानिश अली के बिगडे बोल असम के सिम हिमन्ता विस्वा सर्मा पर विवादित टिप पड़ी की केंद्रिय मंत्री निर्मला सितारमन के बयान पर सोमनाथ भार्थी का पलटवार वीडियो जारी कर बोले पारिवारिक विश्यों पर गंदी राज निती ना करें दो दिन पहले निर्मला सितारमन ने कहा था गांधी परिवार के सदस्य सोमनाद भार्थी को वोड़ देंगे जन पर अपनी गर्वती पत्नी पर हमला करने का रोप है सीएम एकनाथ शिंदे का विपक्ष पर प्रहार बोले सावर कर विपक्ष को पसंद नहीं औरंग जेब उन्हें पसंद है अमरेस्तर में कॉंग्रेस उमिद्वार गुर्जी तो ओजला की रैली के बाहर चली गोली फारिंग में एक युवक जखी हुआ फारिंग के बाद कॉंग्रेस उमिद्वार गुर्जी सिंग ओजला बोले गोली चलाने वाले एक आप उमिद्वार का करीबी रिश्टदार है अनन्त नाग में प्रचाद के दोरान महबूबा मुफ्ती के स्कॉट गाड़ी दुर्भटना ग्रस्त हुई आईटी बीपी का एक जबान जखमी हुआ पुर्वी मेदिनीपूर में बीजेपी नेता विजय खृष्ण की हत्या मामले में कारिवाई शुरू हो गई है एनाईये की टीम जाक्ष के लिए पहुची टीमसी नेता पर हत्या कारू करनाटक में अंजली अंबीगर की हत्या के खिलाप आक्रोश है अंबीगर समाज से जुड़े मठो के कई संतों ने प्रदोश्ण किया कौंग्रिस वरबर से राज़राज सिंग बोले जैसे दुनिया से डाइनासोर विलुप्त हो गया वैसे ही कौंग्रिस भारत की राज़मीती से विलुप्त हो जाएगी गिरीराज सिंग का लालु प्रसाद यादो पर हमला कहा मुसल्मानों को आरक्शुर दे कर देश को मुस्लिम रष्ट बनाना चाहते हैं लालु अकलेश यादो का बीज़पी पर बार बोले ये कहते थे ना ना खाएंगे ना खाने देंगे लेकिन बॉन्ड के जरिये सब ड़कार गए पुर्व सीम हुपेश बगेल का सीम योगी से सवाल पूछा क्या गौमान्स के निर्यातक से 2500 करोड रुपे लेने वाली बीज़पी के साथ आपको रहना चाहिए चिराग पास्वान का बड़ा दावा कहा बिहार में एंडिये को मिलेगी सब ही 40 सीटे देश में एंडिये इस बार 400 बार लालू प्रसाद का पीए मोदी पर हमला बोले पीए मोदी बार बार बिहार आ रहे हैं इसका मतलब वो हार रहे हैं आल इंडिया मुस्ने परस्टनल लॉब बोर्ड के प्रवक्ता और उमर खालिद के पिता बोले कनहया कुमार और उमर खालिद दोनों की लड़ाई एक है जम्मु कश्मीर के बढ़ गाम में अन्सेपी उमिदवार उमर अब्दुल्ला ने किया रोट शो कश्मीर की जनता से अपने लिए समर्थन मांगा ममता बेनर जी पर अधीर रंजन चौधरी का बयान कहा मैं किसी ऐसे व्यक्ति का समर्थन नहीं करूँगा जो कॉंग्रिस को नश्टु करना चाहता हो यूपी की 14, महराश्टु की 13, बंगाल की 7, बिहार, ओरिशा की 55, जार्खन की 3 स्टीटों पर कलमत दान होगा बियस्पी प्रमुख माया वती का दावा बोली अगर चुनाव में गड़बड़ी नहीं हुई तो बीजपी सत्ता से बाहर हो जाएगी बंगाल बिजपी अध्यक्ष्र सुकांद मजुंदार को इसी का नोटिस सुकांद पर ट्यम्सी को भ्रष्टचार की जड़ बताने का आरुख केज़वाल के घर में स्वाती मालीवाल से मार्पीट मामले में गिरफतार विभा कुमार को जटका तीस हजारी कोर्ट ने पास दिनकी पुलिस का स्ट्रेडी में भेजा मार्पीट मामले में जारी है आप और स्वाती के बीच जंग स्वाती की मेडिकल रिपोर्ट में चोड़ के निश्टान मिले आप बोली नए वीडियो में मालीबाल का दिखा सच सीम के जिवाल का मोधी सरकार पर बड़ा हमला बोले जेल जेल कब तक खेलते रहेंगे पीएम आज बीज़ेपी दफ्तर पर प्रदर्शन करेंगे अर्विन के जिवाल के बयान पर आरज़ेडी निता टेजस्वी यादो बोले बीज़ेपी डरी हुई है देश में लोकतंत्र को खत्म करना चाहती है मंत्री आतिशी ने बीज़ेपी और दिल्ली पुलिस पर फरसी केस कारोप लगाया बोली बीज़ेपी का सब शड़ेंत रहे जेपी नड़ा का सीएम के ज़वाल पर प्रहार बोले जिसके ड्रॉइंग डूम में एक महिला के साथ बस सलूकी हुई ऐसे लोगों को सत्ता में रहने का हक ने सीएम हिमन्ता काक सीएम के ज़वाल पर निशाना दिल्ली पुलिस से इस घर्टनाप पर अर्विन के ज़वाल की भूमिका की जाच करने की मांग की जमु कश्मीर में दो जगों पर आतंकी हमला हुआ शोपिया में बीज़ेपी नेता की गोली मारतर हत्या की गई बीज़ेपी नेता और पूर्व सर्पन चैजास अहमत श्रेक ने इलाज के दौरान दम तोड़ा महबुबा मुफ्ती ने की आतंकी हमले की निंदा एक्स पर लिखा सरकार के हालास समाने होने के दावों के बीच हमला चिंता जुनक है कश्मीर के गांदर बल में युवक पर चाकुस से वार इलाज के दौरान अस्पताल में मौत हुए मेरट के वाटर पार्क में महलाओं से छड़खानी का आरोप है पिडित पक्ष का पुलिस पर आरोप कहा पुलिस ने हमें बुरी तरीके से पीटा महिलाओं का आरोप स्केटिंग कराने वाले कर्मचारियों ने छिडखाने की विलित महिलाओं के परिजुनों ने कहा मौके पर पहुचे पुलिस दोनों पक्ष को ले गई थाने मुकदमा दर्च कर जांच शुरू गे यूपी के मुरादाबाद में ट्रेनिंग के दौरान हासा हुआ महिला हौकी कोच पर हमला करने बाला रिष्ट किया गया आगरा में दो जूता वैपारियों के ठीकानों पर इंकम विभाग की रेट पड़ी पूडे सोलापूर रोड पर बैंट बजाने वालों पर गिरी होडिंग कई गाड़िया और गोड़ा दबने से भारी नुटसा यूपी के कानपूर में दिवार गिरने से मजदूर घायल हुआ टौकिज को तोड़कर कॉंपलेक्स बनाने का काम चल रहा था ग्रेटर नोडा के अजनारा होम सोसाइटी में काफी देर तक लिफ्ट में फसा रहा परिवार सोसाइटी के लोगों ने कड़ी मश्रक्त के बाद बाहर निकाला लखनों में बड़ा हासा टला है बाजार के पास लगे ट्रॉंस्टार्मर में लगी आग पर फायर ब्रिगेट ने काबू पाया गाजियाबाद की एक सोसाइटी में जनरेटर में धहमाके के बाद आग लगी मश्रक्त के बाद फायर ब्रिगेट ने काबू पाया लखीन पूर खिरी की बच्ची लवली के इलाज के लिए डानी फाउंडेशन ने मदद की अपील की है मेरट में एक्टियर मनुज बाजपई ने अपनी आने वाली फिल्म का प्रमोशन किया शास्त्री नगर के एक मॉल में पहुचे थे नालंदा में विजली मिस्री से विबात के बाद अंधा धुन फाइरिंग हुई चार लोगों को गोली मारी गई पश्चिम बंगाल की पूर्वी मेदनी पूर्वे फिर से बम और बम बनाने का समान बरामद हुआ बिहार के छप्रा की गढ़ सा मदर्सा बं ब्लास्ट का मामला है बाल सनक्षड एकाई ने मदर्सा को बताया वै यूपी के मुझदफर नगर में लब जिहाद का आरोप धर्म छिपा कर इंस्ट्राग्राम पर की थी हिंदू युवती से दोस्ती दिली पुलिस ने नीट पेपर सॉल्वर गिरोग का भंडा फोड किया एंबिवेस के दो छातर सहे चार आरोपी गिरफता चार धाम यात्रा में पहुँच रही बंपर घिड के चलते यात्रा के स्ट्लॉट फुल हो गए है कश्मीर की गुरेज घाटी में वर्फिली तुफान से दहश्वत आसपास के इलाकों में प्रशासन ने अलर्ट जारी किया उत्तरफशिम भारत में गर्मी का कहर जारी है अगले पांच दिनों तक राहत मिलने की कोई उमीद नहीं मौसम भाग ने रेड अलर्ट जारी किया स्वास के लिहास से लंबे समय तक धूपे रहने वालों को बिमारी का जादा खत्रा मेरट जिला अस्पताल का बच्छा बॉट फुल डायरिया बुखार उल्टी दस्त के मरीज बढ़े केरल में आज और कल भारी बारिश की चेतामली है मौसम भाग ने किस माई के लिए केरल के नौ जिलों में जारी किया औरेंज वालट 19-22 माई के बीच केरल में एक और दो स्थानों पर तेज हवाओं के साथ बिजड़ी गिरने की भी आश्रंका आंध्रप्रदेश के अनंतपूर इलाके में भारी बारिश दे जन जीवन अस्तिवेस्थ हुआ